हेलो दोस्तों, नमस्कार। Bright Way Teaching Centre के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग Sociology सब्जेक्ट class12th समाजशास्त्र विषय को देखने जा रहे हैं, जो 2022 में होने वाली वार्षिक परीक्षा class12th Bihar Board में आने की संभावना रखती है। तो हमारा पहला प्रश्न है, समाजशास्त्र का जनक किन्हें कहा जाता है? Who is known as father of sociology? तो इसका सही उत्तर होगा एमिल दुर्खम। तो एमिल दुर्खम को समाजशास्त्र का जनक कहा जाता है। हमारा दूसरा प्रश्न है, निम्न में से कौन भारतीय समाज की विशेषता नहीं है? यहाँ थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, इसका जो इंग्लिश वाला ट्रांसलेशन है उसमें कहा जा रहा है which among the following is the features of Indian society. तो इसमें नॉट शब्द गायब है। तो अगर इंग्लिश वाला हम क्वेश्चन देखें तो इसका सही उत्तर होगा यूनिटी इन डाइवर्सिटी। बट जब हम इसका हिंदी वाला देखेंगे कि कौन भारतीय समाज की विशेषता नहीं है, तो इसका सही उत्तर होगा एकाकी परिवार, यानी कि न्यूक्लियर फैमिली। तो unity in diversity, socialisation through संस्कार, अपुरुषार्थ, ये भारतीय समाज की विशेषता रहे हैं। न्यूक्लियर फैमिली आज के दौर में देखे जा रहे हैं, जिसमें, अ, कम लोग होते हैं, पर पहले के समय में भारतीय समाज में, आज भी ग्रामीण इलाकों में भारतीय समाज में संयुक्त परिवार ही देखे जाते हैं, ज्वाइंट फैमिली ही मौजूद होते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में किन्होंने बहिर्विवाह शब्द को गढ़ा है? Exogamy term has been coined by which of the following? तो इसका सही उत्तर होगा जॉन फर्गुसन मैक्सलेनन। तो मैक्सलेनन महोदय ने बहिर्विवाह शब्द को गढ़ा था। हमारा अगला प्रश्न है, कौन विवाह एक संस्कार है? तो हिंदू विवाह एक संस्कार है। तो हिंदुइज्म में सोलह संस्कार, सोलह संस्कार होते हैं, जन्म से लेके मृत्यु तक। आपने सुना होगा अंतिम संस्कार। तो अंतिम संस्कार आखिरी का संस्कार है, सोलहवां है। तो शुरुआत गर्भधारण संस्कार से लेके अंतिम संस्कार तक सोलह संस्कार हैं। उसमें से हिंदू विवाह, विवाह होना चौदहवां संस्कार होता है। तो संस्कार में हिंदू विवाह, विवाह एक संस्कार है हिंदू धर्म में। अगला प्रश्न है, हिंदू विवाह का कौन सा प्रकार प्रेम विवाह के समानांतर है? तो which type of human marriage is equivalent to love marriage? तो इसका सही उत्तर है गंधर्व विवाह। गंधर्व विवाह आठ प्रकार के विवाहों में से एक है। हिंदू धर्म में आठ प्रकार के विवाहों की चर्चा की गई है, उसमें से एक गंधर्व विवाह है जो प्रेम विवाह के समानांतर मानी जाती है। तो दुष्यंत और शकुंतला, कृष्ण और रुक्मणी, अर्जुन और सुभद्रा का विवाह गंधर्व विवाह के पद्धति के तहत ही हुआ था। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में कौन प्रजनन मूलक परिवार को स्थापित करने का समाज द्वारा स्वीकृत प्रणाली है? तो समाज ने स्वीकृति दी है कि आप विवाह कर सकते हैं और अपने वंश को आगे बढ़ा सकते हैं। तो सही उत्तर है विवाह। विवाह करके समाज को आगे बढ़ाने की, परिवार को आगे बढ़ाने की, स्थापित करने की समाज द्वारा स्वीकृत एक प्रणाली है। हमारा अगला प्रश्न है, जीएस धुर्वे द्वारा जाति की कितनी विशेषताओं को विश्लेषित किया गया है? तो हमारा सही उत्तर है छह। तो छह विशेषताओं को विश्लेषित किया गया है जीएस धुर्वे के द्वारा। हमारा अगला प्रश्न है, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने भारतीय संस्कृति की आत्मा किसे कहा था? यानी डॉक्टर राधाकृष्णन के अनुसार भारतीय संस्कृति की आत्मा क्या है? तो सही उत्तर है धार्मिक विविधता, रिलीजियस डाइवर्सिटी। अलग-अलग धर्मों के होते हुए भी सब साथ मिलके चलें, यह विविधता ही भारतीय संस्कृति की आत्मा है। हमारा अगला प्रश्न है, हिंदू समाज में कितने यज्ञों की चर्चा की गई है? तो हिंदू समाज में पांच यज्ञों की चर्चा की गई है, जिसमें से अगर अलग-अलग देखा जाए तो भूत यज्ञ, मनुष्य यज्ञ, पितृयज्ञ, देव यज्ञ जिसे हम होम भी बुलाते हैं, और अंत में ब्रह्म यज्ञ। तो कुल पांच प्रकार के यज्ञों की चर्चा हिंदू समाज में की गई है। हमारा आज का आखिरी प्रश्न है, निम्न में से भारत के राष्ट्रीय एकीकरण के मार्ग में कौन बाधक नहीं है? ध्यान से सुनेंगे मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, कौन बाधक नहीं है? तो इसका सही उत्तर है शैक्षिक विकास। शैक्षिक विकास होना क्या राष्ट्रीय एकीकरण में बाधक हो सकता है क्या? बाधक हो ही नहीं सकता। संप्रदायवाद एक बहुत बड़ा बाधक है, क्षेत्रवाद और भाषावाद ये एक बाधक है, जबकि शैक्षिक विकास बाधक नहीं है। तो हम लोग फिर आप लोगों से मुलाकात करेंगे, नए प्रश्नों के साथ मुलाकात करेंगे। तब तक मन लगाकर पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए गुड बाय, Jai Hind.